हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत बढ़िया होंगे। तो चलिए आज हम आप लोगों के साथ में एक बहुत ही प्यारी सी ड्रेस शेयर करते हैं आज साड़ी से। तो साड़ी से जो आपके घर में अगर कोई भी किसी भी तरीके की साड़ी हो, उससे आप इस तरीके की ड्रेस डिज़ाइन कर सकते हैं और आप बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेंगे। तो ये एक साड़ी है, आप देख सकते हैं, मैं आपको पूरी खोल के दिखाती हूँ। ये सीक्वेंस की साड़ी है, जैसे कि आप जानते हैं आजकल सीक्वेंस का जो है ट्रेंड दोबारा से आ गया है। तो ये बहुत पुरानी साड़ी है, आप देख सकते हैं, मेरी एक किसी कस्टमर की साड़ी थी। तो ये पूरे में यहाँ पे सीक्वेंस का काम है और पल्ले में ज़्यादा है और जो स्कर्ट एरिया पे है उसमें सिर्फ आधे में है। तो छोटा-छोटा बूटा है ये सारे में आप देख सकते हैं। तो ये पूरी पाँच मीटर की, पाँच सवा पाँच मीटर की साड़ी है और ये थोड़ा सा हिस्सा प्लेन है। तो चलिए इसको हम आज कट करते हैं और एक डिज़ाइनर ड्रेस रेडी करते हैं जो आप किसी भी पार्टी एंड गैदरिंग में आप इसे वेयर कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके की साड़ी है, आप पूरी तरीके से दोबारा से आप देख सकते हैं। तो मैंने जो डिसाइड किया है, मैंने ये डिसाइड किया है कि जो आ, साड़ी है इसके साथ मैंने ये वाली लाइनिंग ली है। ये है सैंतून की ले सकते हैं, कॉटन की ले सकते हैं, बट ये थोड़ी ट्रांसपेरेंट है तो इसलिए मैंने सैंतून लाइनिंग ली है और कस्टमर की चॉइस थी, सो इस वजह से। तो चलिए पहले कटिंग करते हैं इसकी। तो हम जो बना रहे हैं, हम ऊपर एक कुर्ती बनाएंगे, नीचे स्कर्ट भी रखेंगे और आप इस साड़ी में ज़्यादा से ज़्यादा कैसे घेर बना सकते हैं कि जो स्कर्ट है वो आप किसी और के साथ भी वेयर कर सकते हैं। तो जो मेज़रमेंट है वो कुछ इस तरीके का है, तो मैं आपको बताती रहूँगी। और यहाँ पे सबसे पहले कभी भी अगर आप आ, कटिंग करने से पहले हमेशा मेक श्योर के आपको अच्छे से प्रेस कर लेनी चाहिए। आपको पता नहीं है, आप ये छोटी सी चीज़ें हैं बट ये कटिंग करते समय, stitching करते समय आपकी जो ड्रेस को फिनिशिंग देती है ना, वो कोई नहीं देता। तो अगर आप इसको प्रेस करेंगे, अच्छे से इसको आयन करके सेट करके काम करेंगे तो आपकी कटिंग भी परफेक्ट होती है और stitching भी। तो चलिए मैंने जो है लंबाई का पहले नाप ले लिया है और जो थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा हो रखा था कपड़ा उसको भी मैंने सीधा कर लिया है। अब हम सबसे पहले जितने भी आपके शोल्डर हैं, फोर्टीन हैं, फिफ्टीन हैं, जितने भी हैं उसका हाफ लगाएंगे। इसमें मैं नेक छोटा रख रही हूँ तो मैंने इस पर सात इंच का नेक रखा है और साढ़े सात इंच का ही मैंने इनका जो आर्म होल रखा है, because ये काफ़ी छोटे पहनती हैं नेक, सो इस वजह से। तो यहाँ से जो है आधा इंच का डाउन जाएगा तो सात रह जाएगा। अब हम इधर से इस तरीके से इंच टेप को पकड़ेंगे, जो भी आपका मेजरमेंट है उसके हिसाब से पहले आपको पंद्रह इंच पे या साढ़े चौदह इंच पे एक मार्क लगाना है, फिर आपको ट्वेंटी वन पे मार्क लगाना है। आपकी अपनी चॉइस भी हो सकती है, आप थोड़ा ऊंचा और या नीचा भी माप लगा सकते हैं अगर आप की हाइट के ऊपर डिपेंड करता है। वैसे स्टैंडर्ड साइज़ यही होता है। इन साइन जो लाइन्स हैं इनको सीधा कर लेंगे बिल्कुल।
कोई ट्वेंटी पे भी पहनता है हिप हिप का जो माप है ना वो कोई ट्वेंटी पे भी होता है जो चाक आते हैं और कोई चौदह पे भी आ, मतलब आ, कमर का निशान लगाता है तो वो आप अप टू you होगा। सो, देखिए अब यहाँ पे हमने लाइंस जो है सीधी कर ली हैं। अब आपका जितना भी आपका जो चेस्ट मेजरमेंट है वो आपका फोर्थ पार्ट लगाएंगे क्योंकि ये जो कपड़ा होता है वो फोर फोल्डिंग में होता है इस वजह से। तो अब जो आपका कमर है, मान लो अगर थर्टी है तो आप साढ़े सात लगाएंगे, अगर बत्तीस है तो आठ चौक बत्तीस होता है तो आठ लगाएंगे, मतलब फोर्थ भाग करेंगे। इंच टेप को फोर टाइम फोल्ड कीजिएगा तो आपका जो मेजरमेंट है वो आपके सामने आ जाएगा। अब इन जो सा, हमने साइन लगाए हैं, निशान लगाए हैं, उनको हम एक दूसरे से मिलाएंगे। तो मैं ये थोड़ा सा कर्व वाला स्केल यूज़ कर रही हूँ because थोड़ी सी गोलाई आए जो मेजरमेंट में, ठीक है। तो ये हमने लगा लिए हैं। अब हम अपने आगे बढ़ते हैं। अब देखिए डेढ़ इंच पे हम एक निशान लगाएंगे और अपने आर्म होल की गोलाई को लगाएंगे। तो जो ये डेढ़ इंच पे होती है ये बैक वाली होती है और एक इंच पौना एक इंच जो होती है वो फ्रंट वाली होती है। तो ये हमारी देखिए गो, गोलाई का निशान हमने लगा दिया है। और अब हम दूसरा एक निशान लगाएंगे जो थोड़ा सा आधा इंच इसके पीछे होगा, तो वो हमारा फ्रंट का हो गया। तो देखिए दोनों हमने ये निशान लगा लिए हैं। अब हम यहाँ पे जो जितना हिप है, क्योंकि ये बिल्कुल स्ट्रेट कुर्ती बननी है, जितना ही हमने हिप पे निशान लगाया है उतना ही हम दामन पे लगाएंगे और बिल्कुल स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर देंगे। और फिर अगर आपको तुरपाई वाला बनाना है तो आप जितना स्केल है उतना और मार्जिन लें, और वैसे आपको एक एक डेढ़ डेढ़ इंच का इनफ रहता है मार्जिन। उतना लेने के बाद आप एक मार्जिन का निशान लगा लीजिए। यहाँ पे आधा इंच हमने नीचे डाउन कर दिया है और अब इसको हमने सब कट कर लिया है। तो ये हमारा हो गया है कुर्ती की कटिंग, तो जो कि बैक एंड फ्रंट दोनों हो गई हैं। जहाँ जहाँ निशान लगाए हैं वहाँ वहाँ पर अब हम छोटे छोटे से कट्स लगा देंगे। जब ये हम स्टिच करते हैं ये काफ़ी सहायता देते हैं कर देते हैं बिल्कुल परफेक्ट सीलने के लिए। अब हमने जो साड़ी का प्लेन वाला हिस्सा था, जो लास्ट वाला हिस्सा था, उससे हम देखिए अपना बैक पार्ट हमने निकाला है, ठीक है। तो इसमें हम जो बैक पार्ट है वो हम प्लेन देंगे, ठीक है। ऐसे ही एक हमारा ये बन कट गया है। अब हम दूसरा पार्ट निकालेंगे, अपना फ्रंट पार्ट निकालेंगे। तो ये आ, सबसे बढ़िया होता है साड़ी का प्लेन पार्ट यूज़ करने का। या तो आप स्लीव्स में इस्तेमाल कर लीजिए या फिर बैक में इस्तेमाल कर लीजिए, तो ये बहुत अच्छा रहता है। अब ये इतना इसमें थोड़ा सा बच गया था, तो इसको अभी हम देखते हैं कहाँ पे हम इसको करते हैं। अब यहाँ से हम फ्रंट निकालेंगे। इसमें ये तीन फ्लावर्स दे रखे हैं, तो मैंने ये सोचा कि हम जो सेंटर वाला है इसको सेंटर में ले लेते हैं।
तो इसीलिए मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड किया है। बिल्कुल इसको हम खोल के प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद इसको अच्छे से सीधा करेंगे और इस तरीके से फोल्ड करेंगे कि जो सेंटर वाला फ्लावर है बिल्कुल सेंटर में ही आए कुर्ती के। तो इस तरीके से फोल्ड करके अच्छे से इसको सेट करेंगे। साड़ी का जो कपड़ा है वो जॉर्जेट है, जो कि थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत इधर उधर होता रहता है, तो आप आराम से बिल्कुल परफेक्ट तरीके से इसको फोल्ड करें और फिर इसको हम इस तरीके से कट भी कर लेंगे। अब ये बाकी जो कपड़ा बचा है इसको हमने डबल फोल्ड किया है और अब हम देखेंगे कि इसमें कितना कपड़ा बचा है और हमें कितना घेर चाहिए। हमें ज़्यादा से ज़्यादा घेर चाहिए, तो इतना घेर भी काफ़ी इनफ होता है। अगर आप इसमें प्लाजो बनाना चाहते हैं तो वो भी बन जाएगा बिल्कुल अच्छा प्लेटेड, या फिर आप स्कर्ट बनाना चाहते हैं वो भी बन जाएगा। पर हाँ, थोड़ा सा अगर स्कर्ट में घेर थोड़ा ज़्यादा होता है तो और ज़्यादा अच्छा लगता है। तो ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से मैं आपको आइडिया दे रही हूँ। तो ये नीचे जो है वो कुछ इस तरीके से आएगा। आ, मैं प्लेटेड वाला बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसको आ, फोल्ड कर लिया है अच्छे से। इसे फोर फोल्ड कर लिया था। फोर आप जितना फोल्ड करना चाहे कर लीजिए, क्योंकि इसमें हमें और कोई कटिंग नहीं करनी, जस्ट लंबाई की कटिंग करनी है। जितना मुझे लेना था उसमें से मैंने दो इंच माइनस किया है, because क्योंकि इसके ऊपर हम है ना वो लगाएंगे, बेल्ट लगाएंगे, तो दो इंच वहाँ हो जाएगा इसमें। तो और नीचे जो है वो बहुत ही कम हमें मोड़ना है, तो उस हिसाब से जितना भी आपकी लंबाई है उसमें से आपको दो इंच माइनस करके और एक इंच प्लस करके आपको इसमें ऐड करना है। बट अगर थर्टी आपकी लंबाई है तो ट्वेंटी एट लंबाई आपको लेनी है, पर सीम अलाउंस के लिए एक इंच और करना तो ट्वेंटी नाइन आप ले सकते हैं और कट कर लीजिए। अब ये जो कपड़ा है ये काफ़ी मेरा बच गया था, तो मैंने ये सोचा कि क्यों ना मैं इसको घेर में ऐड कर दूँ। तो मैंने यहाँ पे लगा के देखा, वैसे ये प्लेन था बट मैंने कहा कि बैक साइड में चला जाएगा ये, और जब हम गैदरिंग डालेंगे तो इतना ज़्यादा मेज़र नहीं आएगा। सो मैंने इसको लंबा करके रखा और इसके बराबर ही इसको कट कर लिया है। तो इसमें मुझे तीन कली, एक तरह से तीन पल्ले मिल गए थे, जो कि मैंने इसको बराबर रख लिया। तो मिनिमम ये मेरे, मेरा जो घेर है वो चार साढ़े चार मीटर का घेर बन गया था। जो अब प्लेन थोड़ा और कपड़ा बचा था उसमें से मैंने स्लीव्स निकाल ली हैं। स्लीव्स मुझे छोटी ही चाहिए थी, वैसे इसमें बड़ी भी निकल जाती है आराम से, पर कस्टमर को छोटी ही स्लीव्स चाहिए थी, जो कि मैंने इसमें ऐड कर दी हैं। और जो इसका नीचे का गोटा था वो मैंने उतार के रख लिया था, तो उससे ही हम इस पूरे लहंगे को डिज़ाइन करेंगे, पूरी कुर्ती को डिज़ाइन करेंगे। आप देखिएगा आगे आगे, तो मैं आपको और भी देंगे। तो बाजू भी कट गई है और दो पल्लों को सीधा करके हम इसमें आगे की गहराई की, की भी कटिंग कर लेंगे। इसमें से हम अपनी बेल्ट भी निकाल लेंगे। अब देखिए मैंने जो थे जो फ्रंट एंड बैक पल्ले हैं दोनों को मैंने अटैच कर लिया है। तो आप चाहें तो सुई से अटैच कर सकते हैं या मोटी बखिया से भी अटैच कर सकते हैं। दोनों को अटैच करने के बाद बिल्कुल मैंने देखिए बराबर बराबर दोनों को अटैच कर लिया है और फिर इनके यहाँ पे सिलाई लगा ली है, बिल्कुल बराबर, कोई झोल ना आए इस तरीके से आपको अटैच करने हैं।
और उसके बाद मैंने देखिए शोल्डर को भी इसमें जॉइंट कर लिया है और नेक में मैंने लेस को डबल करके फोल्ड करके इसमें ऐड किया है। नेक कुछ मैंने इस तरीके से बनाया है। ये मैंने वीडियो इसलिए आप लोगों के साथ शेयर नहीं की because मैंने अपने चैनल पे, जिस चैनल पे मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ उस पर मैंने नेक बनाने की काफ़ी वीडियोस डाल रखी हैं। तो ये देख रहे हैं आप कुछ इस तरीके से, बिल्कुल सिंपल तरीके से मैंने नेक बनाया है। तो जो सूट है वो इतना मैंने बना दिया है। और यहाँ पे देखिए जो मेरी तीन जो कलियाँ निकली थी उनको मैंने इस तरीके से जॉइंट किया है और थोड़ा सा एक तरफ छोड़ दिया है, जो कि हमारा यहाँ पे या चैन लगा सकते हैं आप या फिर नेफा मोड़ सकते हैं, उसमें काम आएगा। और जो बॉर्डर था साड़ी का वो मैंने नीचे इसमें ऐड कर दिया है। कुर्ती में मैंने डबल करके ऐड किया है और स्कर्ट में मैंने चौड़ा ही ऐड किया है। तो ये कुछ इस तरीके से गैदर आ रहे हैं इसके अंदर। अब हम इसके अंदर देखिए ये जो है हमारे पास एक ओल्ड पेटीकोट है, तो हम इसी को इसके अंदर अटैच करेंगे because क्योंकि जो इनर है हम इसमें नहीं लगा रहे हैं। अपने ओल्ड पेटीकोट को इसमें अटैच करके आपको मैं दिखाऊंगी। इससे आपका जो ओल्ड पेटीकोट है वो भी यूज़ हो जाएगा और काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको जितनी इसकी लंबाई चाहिए आप उतना ले लीजिए, या तो कट कर दीजिए नीचे से या फिर इस तरीके से फोल्ड कर देंगे तो वो थोड़ा भारी हो जाएगा और अच्छा लगेगा। मैंने पहले इसका जो ऊपर का नेफा था, जो बेल्ट थी वो मैंने हटा दी है। इसको हम प्रेस करके रख लेंगे क्योंकि ये हमें बेल्ट में काम आएगा। और ये मैंने इस तरीके से लिया है और इसको इसके अंदर हम डालेंगे और इस तरीके से गैदरिंग करेंगे और पेटीकोट में अटैच करते जाएंगे, क्योंकि पेटीकोट बिल्कुल जो कस्टमर है उसके फिक्स है तो हमें उसको छोटा बड़ा करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ नीचे से ही कट करना था। तो इसीलिए गैदरिंग हम पेटीकोट जितना है उतनी ही करेंगे और फिर इसको मिलाते हुए हम इसमें बेल्ट ऐड करेंगे। देखिए अब हमने गैदरिंग करके इसके अंदर पेटीकोट के साथ में अटैच कर ली है। आप चाहें तो कच्चा करके भी आप कर सकते हैं। सारी हमने इसमें अटैच कर दी है और काफ़ी फिनिशिंग के साथ में ये काम हुआ है। अब ये जो है बेल्ट लगाने के बाद कुछ ये कुर्ती जो है वो कुछ इस तरीके से लग रही है, आप देख सकते हैं। नीचे स्कर्ट है और ऊपर कुर्ती है, छोटी छोटी स्लीव्स है। तो ये रहा आप लोगों के सामने, कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। stitching की वीडियो मैं फिर कभी आप लोगों के साथ में प्रॉपर तरीके से शेयर करूंगी किसी और कुर्ती में। इसमें मुझे सिर्फ आप लोगों के साथ में कटिंग की वीडियो डिटेल में शेयर करनी थी। ये देखिए मैंने इसमें इस तरीके से बेल्ट भी ऐड कर दी है। तो इसके अंदर नाड़ा डालेंगे, मैंने इलास्टिक वाली नहीं बनाई है और गैदरिंग भी बहुत अच्छी आई है। तो ये कुर्ती आप लोगों को कैसी लगी, ये आपको ड्रेस कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और बहुत ही प्यारी लग रही थी, कैमरा इतने अच्छे से फोकस नहीं कर रहा है। अगर इस टाइप की कुर्ती हो तो मेरा एक सजेशन है, थोड़ी सी शॉर्ट कुर्ती बनाए जब जहाँ तक कि आपकी कढ़ाई जो दिखाई दे नीचे वाले पोर्शन की, क्योंकि ये थोड़ी लॉन्ग कुर्ती थी जिससे उसकी कढ़ाई दब रही थी। तो अगर आपके बॉटम में भी कढ़ाई है तो कुर्ती को थोड़ा सा शॉर्ट बनाएं जिससे आपकी कुर्ती और अच्छे से निखर कर आएगी। गले पे मैंने इस तरीके की पाइपिंग दी है, देख रहे हैं आप।
इसको मैंने फोल्ड कर दिया था इस लेस को, सो इसमें डिज़ाइन काफ़ी अच्छे से निकल कर आया है और कुर्ती भी बहुत प्यारी बनी है। स्लीव्स में भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आई होप आप लोगों को आज की वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसी ही वीडियो आपको हफ्ते में दो वीडियोस मिलती रहेंगी। तो फिर मिलूँगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए bye bye and take care.